Hello everyone, welcome back to the channel So, आज के इस वीडियो में हम awards और honors देखने वाले हैं 2024 के latest और पुराने भी revive करेंगे स्टार्ट करते हैं पहले question के साथ Who has been awarded with the major ध्यानचंद के लरतन अवार्ट 2023 ये अवार्ड मिला है सत्विक साहिराज रंकी रेड़ी और चिराग शेटी इन दोनों players को द्रापदी मुर्मु के द्वारा ये awards दिये जाते हैं राश्ट्रुपती भवन में नई दिल्ली में National Sports Awards है यहाँ पर picture किसी और की लगी हुए मुहमत शामी है इनको 2023 का अरजुन अवार्ड दिया जा रहा है ठीक है यहाँ पर देखते है द्रोना चारे अवार्ड ये मिल रहा है पाँच कोच इसको मल खंब के कोच है गनेश प्रभाकरन पैरा एथलेटिक्स के है महावीर सैनी रेस्लिंग के है ललित कुमार जैस के है आरबी रमेश और होकी के है शिवेंद्र सिंग मुहमद अबुल कलाम आजाद ट्रोफी दी जाती है यूनिवर्सिटी को जो स्पोर्ट्स को प्रमोट करने में बहुत अच्छी भूमेका निभा रहा है तो ये गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमरित सर को दी गई है ठीक है और अरजुन अवार्ड भी कई सारी प्लेयर्स को दिये गए हैं जसमें मुहमद शामी भी एक है ये देखे 26 अवार्ड दिये गए हैं आरजुन अवार्ड में कौन-कौन से एक बार नाम देख लेते हैं सबके पवन कुमार कबड़ी, रितुनेगी कबड़ी, नसरीन, खोको, पिंकी, लॉन बॉल्स, एश्वरी परताप सिंग्तोमर शूटिंग, ईशा सिंग, शूटिंग, हरिंदर पाल सिंग, संधू, स्कुएश, एहिका मुखर्ची, टेबल टैनिस, सुनील कुमार रेसलिंग, अं अगे 2023 के अवर्ड्स रिवाइस कर लेते हैं, और पहला क्वेशन है, वो हैज वन शास्त्र रामानुजन प्राइस 2022, तो इस अवर्ड को जीता है, रूजियांग जांग ने ओप्शन एकरेक्ट है, मैथेमेटिक्स में ये प्राइस दिया जाता है, शास्त्र रामानुजन और इनको मिला है, ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेशन है, वो वन बेस्ट इनोवेशन इन रिफाइनरी अवर्ड फोर 2022-23, मैंगलोर रिफाइनरी को ये अवर्ड दिया गया है, बेस्ट इनोवेशन इन रिफाइनरी, मैंगलोर रिफाइनरी और पेट्रो क्यामिकल्स इरान से हैं ये ये युरोपियन यूनियन के द्वारा ये अवाड दिया जाता है सक रोफ प्राइस ठीक है और पुलिस इरान की पुलिस कस्टडी में इनकी डेत हो गई थी रिसेंट्ली ठीक है तो महसा जीना आमीनी इरान से इनको दिया गया है Who has won Nobel Prize 2093 in Economics Economics का Nobel Prize 2023 में Claudia Golden को मिला है Option B correct है और ट्रिक याद रखने की आप कर सकते है Claudia Golden Gold जो है किस से related है economy से तो इसलिए Claudia Golden को मिला है Economy का Nobel Prize 2023 के लिए USA से हैं ये और इनकी जो study रही है जिसके तुरू इन्होंने समझाया है लोगों को About the Women's Labor Market Outcomes इसके लिए इनको दिया गया है ये Award Nobel Prize 2023 के लिए यहाँ Nobel Prize की थोड़ी सी हिस्ट्री देखें तो ये Alfred Nobel के नाम पर दिया गया है इन Awards को नाम स्वीडन से थे ये Dynamite के इन्वेंटर थे पहली बारी Award 1901 में दिया गया था छे फील्स में दिया जाता है Physics, Chemistry, Literature, Physiology और Economics Economics का 1901 में नहीं दिया गया था Economics का पहली बार 1964 में दिया गया था और फिर छटा प्राइस है Nobel Peace Prize ये छे Award Totals में दिया जाते है छे फील्स में ठीक है, सारे स्वीडन में दिया जाते है लेकिन Peace Award ये दिया जाता है नौवे में Who has won Nobel Peace Prize 2023 ये मिला है नर्गेस मुहमधी को इरान से है ये भी और इनको दिया गया है For her fight against the operation of women in Iran and her fight to promote human rights and freedom for all ये Mystery के Nobel Prize की बात की जाए तो Alexey Ekimov, Russian physicist है Louis Ebrus, ये USA से है और Mongli Gabriel Bavindi ये American Tunisian French chemist है इन तीन लोगों को दिया गया है Chemistry का Nobel Prize for the discovery and synthesis of quantum dots Quantum dots के लिए अभी पिछले 2-3 सालों से मिल रहा है Physiology ये Medicine की बात करें तो ये मिला है Catalin Carrico और Drew Wiesman को Catalin Carrico ये Hungarian American Biochemist है और Drew Wiesman American Physician है इन दुनों को मिला है for their discoveries related to Nucleoside Base Modification और इसी की help से COVID-19 के लिए जो mRNA vaccine बनाई गई थी वो इसी लिए इतनी जल्दी बन पाई क्योंकि इन्होंने इनकी ये discovery थी Nucleoside Base Modification की Physics के Nobel Prize की बात करें तो ये तीन लोगों को मिला है Pierre A. Agostini, French Experimental Physicist है Frank Krause, ये Hungarian American Physicist है और Annie L. Heulier, ये French Physicist है इन तीन लोगों को मिला है Physics के लिए Nobel Prize for Experimental Methods that Generate Eto-Second Pulses of Light for the Study of Electron Dynamics in Matter Electron के अंदर किस तरह से dynamics काम करते हैं इसकी study के लिए इन होने light की बहुत छोटी ray generate की थी Eto-Second Pulses of Light generate की थी ठीक है जिससे Electron के अंदर क्या चल रहा है क्या changes चल रहे हैं उनको समझने में help मिल सकती है तो इन तीन लोगों को मिला है Physics के लिए Nobel Prize in Literature किसको दिया गया है ये John Foss को मिला है 2023 के लिए Norway से है ये Norway के author है और इनको दिया गया है Who has received दादा साफवाल के Lifetime Achievement Award 2021 2021 के लिए ये Lifetime Achievement Award मिला है वहीदा रह्मान को यहाँ पिक्चर में देख रहे है यहाँ पर 69th National Film Awards की बात की जाए तो द्रापदी मुर्मुक के द्वारे प्रेजन्ट किये गए है Best Feature Film इसमें Rocketry दनामे Effect है Best Actor अलू अर्जुन है Best Actress अलिया बट है दादा साब पाल के Lifetime Achievement Award 2021 के लिए वहीदा रह्मान को मिला है पहली विनर इसकी देविका रानी थी यह अवार्ड मिला है स्वादी नायक को यह तीसरी Indian Agriculture Scientist है जिनको यह अवार्ड मिला है 10,000 डॉलर का इसमें प्राइस दिया जाता है Norman Borlaug Father of Green Revolution के नाम से इनको जाना जाता है और Father of Indian Green Revolution है Ms. Swaminathan वो वन टाइटल ऑफ Miss Earth India 2023 यह टाइटल जीता है प्रियन से इनने राजस्थान से यह बिलॉंग करती है विज स्कीम वन नाशनल अवार्ड फॉर ए-Governance 2023 यह स्कीम है स्वामित्व स्कीम Ministry of Penchayati राज की है यह बहुत important चीज़ा जो याद रखनी है Swaminathan की full form है Survey of Villages, Abadi and Mapping with Improvised Technology in Village Areas एम है इस स्कीम का to provide property ownership rights to individuals residing in village areas Which cities has won the Smart City India Award 2022 यह city है इन दौर जिसने Smart City India Award जीता है यह awards organize किये जाते है Ministry of Housing and Urban Affairs के द्वारा Minister है हरदीप सिंग पूरी National Smart City Award मिला इन दौर को second number पर सूरत रही है State Award में मध्यपरदेश को मिला है और UT में चंडीगड को यह award दिया गया है Next बात करें Erika Robin की तो पहली Miss Universe पाकिस्तान यह बनी है फिर Government of India के द्वारा एक National Awards इंट्रड्यूस किये गए है राष्ट्रे विज्यान पुरसकार RVP यह awards Science, Technology और Innovation की फील्ड में Who won the 65th Raman Maxisay Award 2023 from India तो यह जो Raman Maxisay Award है चार लोगों को हर साल दिया जाता है भारत से 2023 में मिला है Ravi Kannan R को तो option B correct हो जाएगा यह चार लोग कौन से हैं तो एक तो है Oncologist Dr. Ravi Kannan R इंडिया से Cancer को Treat करने का काम करते हैं दूसरे वेक्ति हैं Miriam, Colonel, Ferrer यह Philippines के हैं फिर Eugenio, Lemos, Timor, Leste से बिलॉंग करते हैं और Corvy, Rakshand, Bangladesh से हैं इन चारों लोगों को मिला है 2013 में Raman Maxisay Award इसे Nobel Prize of Asia के नाम से भी जानते हैं इस अवार्ड को वो वन दे टाइटल of Miss International India 2023 यह प्रवीना अंजना ने तो option C correct है विच रेल्वे स्टेशन गोट UNESCO's Asia Pacific Cultural Heritage Award तो यह मुंबाई में बायकूला रेल्वे स्टेशन है जिसको यह अवार्ड मिला है UNESCO का Asia Pacific Award विच फिल्म वन बेस्ट फिल्म अवार्ड अट इंडियन फिल्म फेस्टिवल आफ मेल्बर्ण तो सीता रामम जो बुक है I'm sorry जो मूवी है इसको मिला है बेस्ट फिल्म अवार्ड इंडियन फिल्म फेस्टिवल आफ मेलबर्ण में Best Performance in Film Male Category में Mohit Agrawal को मिला है For Agra Best Performance in a Film Female Category में Rani Mukherjee को मिला है और Rising Global Superstar of Indian Cinema Kartik Aryan रहे है Best Film इसमें Sita Ramam रही है और Best Documentary to Kill a Tiger है Who has been conferred with the Lokmane Tillak National Award 2023 यह award मिला है PM Modi को Who has won prestigious International Annie Award 2023 Thalappil Pradeep इसका answer होगा इन्हें मिला है International Annie Award 2023 किसके द्वारा दिया जाता है Italian Energy Company है Annie इसके द्वारा यह दिया जाता है और यह जो हैं Thalappil Pradeep IIT Madras के Professor है जिनको इस साली अवार्ड मिला है Recently PM Modi received which country's highest owner Order of the Nile Order of the Nile Egypt का highest owner है जो कि हमारे प्रधानमंतरी को दिया गया है Nile River की बात करें तो origin तो देखें यहां से हो रहा है Lake Victoria जो है यहां से origin होती है फिर Uganda, South Sudan Sudan, Egypt यहीं से हो कर निकलती है ना सारी कंट्रीस से हो कर निकलती है और मिलती सुदान में Blue Nile और White Nile एक दूसरे से मिलती है जिसके बाद है Nile River के नाम से जानी जाती है लेकिन Egypt के लिए बहुत जादा इंपोर्टन्ट यह रिवर है Egypt की तो जो हाइस्ट ओनर है Egypt का यह भी Order of the Nile इसका नाम रखा गया है जो की 2023 में मिला है PM Modi को यह वही दिये हुए White Nile मेंने बता दिया लेक टना है जहां से Blue Nile लिकलती है Blue और White दोनों सुदान में जाकर मिलती है जहां से Nile River के लाती है और Mediterranean Sea में यह जाकर अपना पानी किराती है Who has been honored with the prestigious Sahit Academy बाल साहिते पुरसकार 2023 यह जो अवार्ड है यह मिला है प्रिया एएस को इनकी नॉवल है पेरु मजा पेरु मजा यह थे कुंजी थालुकल इसका मतलब है The Children Who Never Withered इस नॉवल के लिए इनको साहिते अकाडमी बाल साहिते पुरसकार दिया गया है Who has named Global Indian Icon at UK India Awards पिक्चर में देखी रहे हैं आप लोग पैचान भी गया हूंगे Mary Com है जिनको यह अवार्ड दिया गया है Boxing Champion Boxing Champion है यह मनिपूर से बलॉंग करती है India की First Ever Olympic Medalist है Women's Boxing में Tokyo Olympic में इनोंने medal जीता था और अभी इन्हें Global Indian Icon at UK India Awards दिया गया है Which is India's First PSU to Achieve Anti-Bribery Management System Certification इसका अंसर है ONGC Oil and Natural Gas Corporation Intercert USA के द्वारा यह अवार्ड दिया गया है Oil and Natural Gas Corporation को इसकी बात करें तो उस्थापना हुई थी 1956 में Headquarter है New Delhi में और Chairman और CEO है Anil Arun Kumar Singh Which Indian has been named in 2023 List of Great Immigrants Great Immigrants के लिस्ट में नाम आया है Ajay Banga का नाम इसमें शामिल किया गया है World Bank के President है Indian Origin है Who has been awarded with Pen Pinter Prize 2023 तो पिक्चर में जिन्हें आप देख रहे हैं यह है Michael Rosen Option D correct है British Children's Writer है यह और इन्हें मिला है Pen Pinter Prize 2023 का Question है Gandhi Peace Prize for 2021 Has been awarded to Gandhi Peace Prize यह दिया गया है Gita Press को Gita Press आपने किताबे पढ़ी होंगी महाभारत, रामायन और इस तरह की जो भी Religious Text होते हैं उनको यह पब्लिश करने का काम करता है गोरखपूर में Establish है International Gandhi Peace Prize की बात की जाए तो यह Government of India के दोबारा आवर्ड दिया जाता है पूरे वर्ल्ड का लार्जस्ट पवलिशर है Recently, who has received 57th ज्यानपीट अवर्ड 2022? तो 57th ज्यानपीट अवर्ड 2022 का मिला है दामुदर मौजा को Option No.2 करेक्ट है ज्यानपीट अवर्ड की बात की जाए तो यह Oldest और Highest Indian Literary Award है पहले बार यह अवर्ड दिया गया था 1965 में जी शंकर कुरूट को ठीक है अभी मिला है दामुदर मौजा को जो की गोवा से बलौग करते हैं Which state has been awarded the first prize in fourth national awards 2022 तो fourth edition था national award का और national water award मिला है जो इसमें first prize मिला है मध्यपरदेश को option C करेक्ट है यहां पर देखें fourth edition national water awards best state मध्यपरदेश रहा जिसको first prize मिला है best district रहा गंजम district पूरिसा का best पंचायत इसमें थी जगनाथ पुरम पंचायत तलंगाना की ठीक है और national water awards किसके द्वारा दिये जाते है ministry of जल शक्ति के द्वारा 2018 से दिये जा रहे हैं और इस साथ fourth edition था who has won prestigious German Peace Prize 2023 German Peace Prize यह मिला है सलमान रुष्टी को एक author है बहुत सारी books भी आपने इनकी याद की होंगी British American author है who has been honored with UNESCO's Michelle Bettis Award तो यह जो है UNESCO का Michelle Bettis Award यह दिया गया है जगदीश बाकन को किस लिए मिला है for creating green jobs and micro edit in Gulf of Manar Biosphere Reserve which company won the best production or process development award यह company है भारत बायोटेक option C correct है award दिया गया है कौन सा World Vaccine Congress 2023 में USA अमें यह अवार्ड जो हैं दिये गये थे भारत बायोटेक किस लिए आपने याद किया था तो इनको वैक वैक्सीन जो है वर्ल्ड की पहली इंट्रा निसल वैक्सीन नीडल फ्री इसको डेवलप किया था भारत बायोटेक ने हिदराबाद बेस्ट एक ये company है हूँ है वादेट वीड़ विड़ अवार्ड़ कि सम्मानित किया गया है तेड रोस गेबरेसिस तो ऑप्शन सी इस का करेक्ट है कौन हे ये डबलू एचो के डिरेक्टर जनरल है और इनको अवाड़ किसके द्वारा दिया गया है इंतरनाशनल अंपिक काश्योटी के है द्रापदी मुर्मू इनको यह अवार्ड दिया गया है सुरी नाम का हाइस्ट सिविलियन अवार्ड साउथ अमेरिकन कंट्री है सुरी नाम जिसके क्यापिटल है परा मारिबो प्रेजिडेंट है यहां के चंदरी का परसाथ संतोखी ठीक है और इसका नाम भी आज रख सकते हैं सुरी नाम का हाइस्ट सिविलियन अवार्ड इसका नाम है ग्रांड ओर्डर ऑफ दा चेन ऑफ येलो स्टार इसका नाम है और इसे इंग्लिश में एंचुला रॉडल के दुवारा ट्रांसलेट किया गया था फिर लास्ट यर का हमको पता ही है 2022 का जो है इंटरनेशनल बुक कर प्राइज वो मिला था कि तांजली श्री को भारत की है ये टॉम बॉफ सैंड इनका नौवल था जिसके लिए इन है ये अवर्ड दिया गया था आप देख रहे हैं पिक्चर में पहचानी गए होंगे कौन है लियोनल मेसी है जिनको दिया गया है लॉर्यस स्पोर्ट्स में आफ दे इयर अवर्ड अब यहां पर थोड़ी सी डिटेल देखेंगे तो 2023 लॉर्यस वर्ल स्पोर्ट्स आवर्ड ये इस सेरेमेनी कहा हुई थ विनर्स की बात करें स्पोर्ट्स में आफ दे इयर अवर्ड हमने देखा लियोनल मेसी रहे अरजंटिना के फुटबॉलर है स्पोर्ट्स विमन आफ दे इयर अवर्ड मिला शेली एन फ्रेजर पायरस को जो माइका से बिलॉंग करती हैं फिर ब्रेक्थ्रू अफ दे इयर अब ही दिया जा रहा है 2023 वाला जो यह मिलेगा आशा भोसले को अप्शनमबर बी करेक्थ है आप पिक्चर में भी इनको देख रहे हैं यहां पर यह मैंने बता ही दिया और लटा मंगेशकर लेजिंडर इंडियन सिंगर है जिनकी हाली में मृत्य हो गई थी उन्ही के नाम पर उनकी फैमिली ने इस अवार्ड को शुरू किया है सुर कोखिला के नाम से उनको जानते हैं भारत रत ने 2001 में लटा मंगेशकर को मिला था और अभी लटा मंगेशकर लटा दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड 2023 का आशा भोसले को दिया जाएगा विच पोर्ट वन दसागर स्रेश्ट अवार्ड 2023 यह कोचीन पोर्ट ठीक है ऑप्शनमबर भी हां पर करेक्ट है यहां देख लेते हैं सागर स्रेश्ट अवार्ड 2023 विनर रहा कोचीन पोर्ट केरला का है और फोर दे बेस्ट टर्न अराउंड टाइम इन नॉन कंटीनर कैटिग्री में इसको ही अवा इसके लिए अवार्ड मिला है करनाटका को आप्शनमबर बी करेक्ट है आपन प्रधान मंत्री फसल बीमा योशना गौवर्मेंट स्पॉंसर्ड क्रॉप इंशॉरंस स्कीम है फसल का इंशॉरंस तो क्रॉप इंशॉरंस स्कीम है 2016 में पी-म मोदी ने लांच किया था Ministry of Agriculture and Farmers Welfare के द्वारा इसको रन किया जाता है इंप्लिमेंट किया जाता है नेक्स्ट क्वेशन है यह रहे हैं पंडित राम किशन कौन है यह फॉर्मर एंपी है लोग सभागे ठीक है और इनको श्रतापती पुरुष मैं अफ दे सेंचुरी टाइटल दिया गया है 97 इनकी एज है 97 साल के है तो आप सामने देख रहे हैं इनको पिक्चर में योगी आदितेनाथ बी इसका आंसर होगा अवर्ड प्रेजेंटेट बाइ रामनात कोविंद हमारे फॉर्मर प्रेजिडेंट ओफ इंडिया इनके द्वारा अवर्ड दिया गया है अवर्ड है भारत रत्न डॉक्टर अंबेटकर अवर्ड योगी आदितेनाथ यूपी के सी एम को दिया गया है इसका आंसर होगा उट्सा पतनायक को आप्शन नमबर A करेक्ट है उट्सा पतनायक जो है इंडियन एकोनोमिस्ट है इनको दिया गया है यह वन अप दो मोस्ट प्रेस्टीजियस नैशनल अवर्ड है जिसमें दो लाख रुपे का प्राइज दिया जाता है इनको यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं कुछ महिलाओं को गीता राना नेगी यहाँ भी देख रहे हैं आप आप आप्शन में फिर शालिजा धामी पहली विमेन टू कमांड फ्रंट लाइन इंडिन एफोर्स कॉंबैट यूनिट और भावना कांथ पहली फीमेल फाइटर पाइलिट्स फिर नेक्स आते हैं अवार्ड के बारे में बात करें यूनेसको वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम अवार्ड दोजार तेस तीन इरानियन जर्नलिस्ट को यह दिया गया है नाम है इनके निलूफर हमेदी, एला है मोहमदी और नर्गिस मोहमदी तो यह तीन है इरानियन जर्नलिस्ट हैं जिनको यूनेसको वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम अवार्ड दिया गया है यह जो डाइटल है राजस्तान की नंदिनी गुपता ने जीता है और यह जो आप्शन ए में देख रहे हैं आप श्रेया पुंचा यह रना रप रही है ठीक है दिल्ली से भलॉंग करती हैं लास्ट यह मिस इंडिया ट्वंडी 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 टू यह थी सिनी शेट के लिए ठीक है और लास्ट यह किसे मिला था रामदर्श मिश्रा को पहले विनर इसके थे हरिवंश राय बच्चन सरस्वती सम्मान जैसे अमने देखी लिए बुक्स के लिए मिल रहा है तो लिट्रेरी अवार्ड है के के बिल्ला फाउंडेशन की द्वारा दिया जाता है पहली बात तो इबल प्राइस किसके लिए दिया जाता है तो मैथेमेटिक्स की फील्ड में दिया जाता है मैथेमेटिक्स का नूबल प्राइस भी इसको कंसिदर किया जाता है और 2023 के लिए अवार्ड मिला है लुईस केफरेली को तो ऑप्शन नमबर सी यहां पर करेक्ट ह अर्जेंटीन अमेरिकन है ये लुइस के फ्रिली किसके द्वारा दिया जाता है तो नौर्वेजियन अकैडमी ओफ साइन्स एंड लेटर्स के द्वारा दिया जाता है और दो हजार पाइस लास्ट इयर का अवार्ड मिला था डेनिस पार्डनेल सुलिवन को 32 व्यास सम्मान अवर्ड मिला है यह ग्यान चतुर वेदी यहां पर आप देख रहे हैं एक डॉक्त इयर मिला ता यह जो प्राइज है यह मिला है डेविट शिपर फिल्ड को ठीक है और लास्ट इयर का मिला था फ्रांसिस केरे को यह बुर्कीना फासो से थे इसका अंसर होगा सी आर राउ दुहाज दिल्ड को मिला है इंब विच मिनिस्ट्री गट पौर्टर प्राइज 23 मिनिस्ट्री को मे ली है क्यूं मिला है यह प्राइज क्योंकि इन्हों कोई 2019 के टाइम पर हेंथ मिनिस्ट्री का जो भी युगदान रहा है उसके लिए ये प्राइस दिया गया है नेक्स्ट देखें केरला जोती ये मिला है केरल ये जो है केरला का हाइस्ट सिवेरन अबॉर्ड है गिदिया गया है एम्टी वसुदेवन को एक राइटर है ये लिया अबराहम इंडियन-अमारिकन फिजेशियन है और इन्हें यंग यूरोलोजिस्ट ओफ द इयर अवार्ड मिला है मराथा उद्योग रतन 2023 अवार्ड मिला है निलेश सामबुरे को 2022 के लिए बेस्ट फीफा प्लेइर रहे है रहे है तैसे फेले ऑर्जेन्टिना के अवार्ड इसमें मिला है पेले की पेले Brazilian footballer है और recently ही इनकी मृत्य हो गई है who has won 2023 Marconi Prize Marconi Prize 2023 ये मिला है Haribald Krishnan को ये एक computer scientist है और ये अवार्ड जो है दिया जाता है US-based Marconi Foundation के द्वारा who has been honored with the Maharashtra Bhushan Award for 2022 Maharashtra Bhushan Award 2022 के लिए ये मिला है अप्पा साहब धर्माधिकारी को यहां पर देखिए ये जो है Maharashtra Bhushan Award महाराश्टर का highest civilian award है ठीक है social work के लिए अप्पा साहब धर्माधिकारी को मिला है last year 2021 में ये अवार्ड मिला था आशा भोसले को art and music field में which bank has been awarded with digidhan award ये मिला है करनाटक बैंक को और प्रतिष्ठा पुरस्कार डीजी धन अवार्ड जो है उसके अंदर कैटेगरी है उसमें मिला है करनाटक बैंक को बाई मीटी ये दिया गया है ministry of electronics जो है उसके द्वारा for achieving target with highest percent in भीम UPI transaction ठीक है फिर next देखते हैं which district won स्वराज Trophy 2021-22 for best district पंचायत best district पंचायत इसके लिए स्वराज Trophy 2021 ये मिली है कोलम district को और ये district कहाँ पर है केरल में है ठीक है who has won the national geographic photo of the year contest 2023 के सुब्रमानियम या कार्थिक सुब्रमानियम जो है इनको national geographic photo of the year contest में इन्होंने जीता है who has won the title of miss universe 2022 2022 miss universe ये title किस ने जीता है आर बॉनी गैब्रेल ने option number यहां पर बी correct हो जाएगा कौन से number का title था ये 71st आर बॉनी गैब्रेल ये winner रही है USA से belong करती है 2021 में winner कौन था इंडिया की हरनाज संथू विच स्टेट हैस वन best state table award of republic day parade 2023 ये स्टेट है हमारा उत्राखंड उत्राखंड ने ये जीता है बेस्ट state table award और इसने क्या शोकेस किया था तो wildlife and religious sites जो स्टेट की है उसे शोकेस किया गया था सेकिंड नंबर पर रहा है महराश और थर्ड पर यूपी अदर विनर्स की बात करें तो best marching contingent ये मिला है आर्मी की पंजाव regiment को फिर ministries या departments कैटेगरी में देखें तो ministry of tribal affairs ये जीजी है और C.A.P.F. जो हमारी है Central Armed Police Forces जिसके अंदर seven forces है ये इसमें C.R.P.F. ने टॉप किया है ठीक है next question देखते हैं which initiative has won the platinum award in digital India Awards 2022 इसका अंसर होगा E-NAM E-NAM क्या है electronic national agriculture market ये initiative है ministry of agriculture का इसने जीता है platinum award in digital India Awards 2022 और कौन से category में तो digital empowerment of citizens category में इसने जीता है how many children have been selected for PM राश्ट्रे बाल पुरस्कार 2023 ये जो पुरस्कार है ये 11 बच्चों को दिया गया है 2022 में PM राश्ट्रे बाल पुरस्कार और 6 categories में ये दिया जाता है art, culture, bravery, innovation, social service and sports president के द्वारा ये दिया जाता है present किया जाता है president कौन है अभी द्रापदी मुर्मू और winners को cash prize मिलता है एक लाख रुपे which police station awarded as the best police station in India ये police station है उडिसा का असका police station और ये जो title है award है दिया जाता है home ministry के द्वारा इस समय minister कौन है अमित शाह which state won first habitat award 2023 for its जगा mission जगा mission जो है उडिसा का है जिसने जीता है world habitat award 2023 का जगा mission ये basically slum upgrading program है उडिसा की हाँ अमबारे में चीज़े लिक्यों है CM कौन है नवीन पटना है गवर्नर है कनेशी लाल who has been honored with the Assam Vajabhav award for 2022-23 2022 ते इसके लिए Assam Vajabhav award जो है basically Assam का highest civilian award है ठीक है और ये किसे दिया गया है तो answer है dr. तपन साइकिया इनको मिला है highest civilian award है Assam का second number पर कौन है Assam Saurav है और Assam Kaurav ये third highest civilian award है Assam का who has been conferred with award for global leadership ये award दिया गया है ती वाई चंद्रचूट को जो की हमारे 50th CJI है Chief Justice of India है किसके द्वारा दिया गया Harvard Law School Center के द्वारा PM Modi named how many undermanned islands after paramveer chakra awardees तो ये 21 ऐसे islands थे अंडमान में जो की unnamed थे और उन्हें नाम दिया गया है परमवीर चक्र अवार्डीज के नाम पर who has won ओडाकुजल अवार्ड 2022 ये जो अवार्ड है ये जीता है अंबिका सूथन मंगद ने आप पिक्चर में इनको देख रहे होंगे और इनकी जो short story collection है जिसका नाम है प्रान वायू इसके लिए इन्हें ये दिया गया है इस इसे 106 लोगों को अवार्ड दिया गया है ये अवार्ड पद्म अवार्ड इस साल यहां पर हम देखते हैं पद्म अवार्ड 2023 के टोटल 106 अवार्ड से इसले तीन क्याटेगरी को दिया जाता है हमें पथांश पादमविभूशन जो प्रान वाले च्हें लोगगों को डिया गया है eh पद्म विभूशन वाले छे लोग कौन कौन है श्री निवास वर्धन है बाल कृष्ण दोशी है अब ये ट्रिक है श्री बाला कृष्ण दिली जाकर मुलायम से मिले इसके जर्या आप इन छे लोगों को याद रख सकते है श्री से बन गए श्री निवास वर्धन, बाला से बन गए बाल कृष्ण दोशी, कृष्णा से सम कृष्णा, दिली से दिली माहल नबेस, फिर जाकर से जाकर हुसेन और मुलायम से मुलायम सिंग यादव ठीक है ये सभी आपको याद रखने हैं फिर ये पद्म विभूशन जिन लोग को मिला है उनकी फील्स और कौन सी कैटेग्री से बिलॉंग करते हैं वो लिखा हुआ है तो इसमें जो श्री निवास वर्धन है ये USA से बिलॉंग करते हैं साइंस और इंजीनियरिंग फील्ड म इस पाल कृष्ण दोशी ये आर्किटेक्ट्टर फील्ड से बिलॉंग करते हैं और ये पहले ऐसे इंडियन है जिन्हें पृज़र अवार्ड जो आकिटेक्ट्टर की फील्ड में दिया जाता है वो मिला था ठीक है पहले ऐसे इंडियन थे गुजरात से ये बिलॉंग करत यहां पर है पद्म भूशन कितने लोगों मिल रहा है नौ लोगों को कौन कौन है एस एल भायरप्पा है कुमार मंगलम बिला दीपक धर वानी जैराम स्वामी चिन्ना जी आर सुमन कल्यानपूर कपिल कपूर सुधा मूर्ती कमलेश डीप पतेल अभी देखे यहां पर यह न किये गए थे अवार्ड्स तब यह जीवित थी लेकिन उसके बाद इनकी मृत्य हो गई तो यह रेसीव नहीं कर पाई है ठीक है तमिल नाडू से बिलॉंग करती है और आर्ट फील्ड में इनको पद्मा भूशन से सम्मानित किया जा रहा है दोजार तेस में जब अनौस कि किया गए थे तब यह जीवित थी लेकिन अभी मरनो परांतिन को हो जाएगा रसीव करने के लिए इनकी तरफ से कोई और आएगा है और पद्मश्री कितने लोगों को मिला है क्यानवे लोगों को कुछ यहां पर देख लेते हैं तो स्पोर्ट्स फील्ड से तीन लोगों को और थांगता गुरू है यह भी एक मार्शल आठी है थांगता फिर गुरू चरन सिंग गुर चरन सिंग यह दिली से हैं और फॉर्मर क्रिकेटर यह रह चुके हैं तो पहले हैं राके चुन-चुन वाला स्टॉक ब्रोकर है यह जिने पद्मश्री से सम्मानित किया जाने व अवार्ड मिला है नाटू नाटू हैना एहमाद हुसान और मोहमद हुसान यह गजल सिंगर है इन्हें भी पद्मश्री दिया जारा है रवीना तंडन एक्टर है और गुलाम मोहमद जैज यह लास्ट संतूर मेकर है कश्मीर विच इंडियन कंपनी वन अर्थ शॉर्ट प् एंडिया मेंट की फिल्ड में दिया जाता है 5 रटी इख में तो यह केति इंडिया की कंपनी जो है इसको होई कि इनडिया थे जो कि time magazine person of the year बने 1930 में who has been named as peta India's 2022 person of the year यह सुनाक्षी सिन्हा लास्ट लास्ट टाइम थी 2021 में आलिया भट who has won sahithya academy award 2022 in English language इनका नाम क्या है तो यह है Anuradha Roy option number C correct होगा देख लेते हैं इसके बारे में sahithya academy award यह second highest literary award है after gyanpeet award इसके स्थापना हुई थी 1904 में 24 languages में दिया जाता है 24 में 22 language तो वो हैं जो हमारे 8th schedule में mention है और उनके अलावा English और राजस्थानी language में भी यह award दिया जाता है English के winner कौन है Anuradha Roy for her novel for her novel all the lives we never lived और असमी language में बात करें तो Manoj कुमार गोस्वामी है for भूल सत्य इनकी short stories के लिए इन्हें दिया गया था यहां पर देख लेते हैं English के लिए हमने बात करें लिए Anuradha Roy Hindi के लिए बद्री नारायन है तो मादी के शब्द इनकी poetry के लिए इनको दिया गया उर्दू language में अनीस अश्वाक को मिला ख्वाब सराब इनकी novel के लिए तमिल language में एम राजिंदरन को मिला काला पानी के लिए और मराथी में प्रवीन दसरत बांदेकर को मिला इनकी इस novel के लिए लिए question है last में which city won world green city award 2022 options है Paris, Montreal, Hyderabad या फिर पूने आपको इसका अंसर देना है comment box में और इसी के साथ यह वीडियो यहीं पर खत्म होती है